हेलो बच्चों, chouhaniya education चैनल में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम लर्निंग आउटकम्स आधारित लर्निंग गैप सामग्री विषय गणित एवं पर्यावरण अध्ययन कक्षा चौथी के कुछ महत्वपूर्ण वर्कशीटों को देखेंगे। इसके पूर्व आइए, अगर आपके द्वारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होते रहेगी। एवं वीडियो को लाइक एवं शेयर ज़रूर करें। बच्चों, हम देखेंगे वर्कशीट 31। इसके पूर्व हमारे द्वारा 32 तक वर्कशीट तैयार कर वीडियो बनाया गया है। अब वर्कशीट 31 पर कार्य करेंगे तो भाग की समझ इसमें हमको सीखना है। यहाँ हम देखेंगे बच्चों, यहाँ कितनी तितलियाँ हैं गिनेंगे हम, एक दो तीन चार पाँच, एक समूह में पाँच तितली है। यहाँ भी देखेंगे एक दो तीन चार और पाँच, पाँच पाँच के यहाँ पर दो समूह में ये तितलियाँ हैं। टोटल हम दोनों को जोड़ेंगे तो दस तितलियाँ इसमें हमको दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर लिख देंगे, यहाँ पर दस तितलियाँ हैं और दो समूह में है, इसलिए वे दो समूह में बटी है। अब हर समूह में कितनी कितनी तितलियाँ हैं? पाँच है, तो हर समूह में पाँच तितलियाँ है। ये हम चित्र के माध्यम से भी देख रहे हैं। इसके बाद देखेंगे हम अभ्यास एक। अभ्यास एक में यहाँ पर देखेंगे बच्चों हम <clears throat> यहाँ जो है रेशम के कीड़े इन तीन समूह में बटे हुए हैं। हम इनको भी गिन लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, यानी एक एक समूह में सात सात रेशम के कीड़े हैं। अब यहाँ पर टोटल हम जोड़ लेंगे, सात दूनी चौदह और सात इक्कीस, इक्कीस यहाँ पर रेशम के कीड़े हैं। और देखिए वे तीन समूह में, एक दो और तीन समूह में बटे हुए हैं। अब हर समूह में हम गिनेंगे, जैसे हमने इस इनमें गिने तो एक दो तीन चार पाँच छः और सात, हर समूह में सात रेशम के कीड़े। इस तरह हम इसको अभ्यास कर लेंगे। उसके बाद देखेंगे अभ्यास दो में, अभ्यास दो में देखेंगे हम यहाँ पर जो है लड्डुओं की संख्या, तो चार समूह बटे हुए हैं, एक दो तीन और ये चार। एक समूह में तीन लड्डू हमको दिखाई दे रहे हैं। तो हम यहाँ पर तीनों चारों को जोड़ देंगे, तीन और तीन छः, तीन नौ और तीन बारह। यहाँ पर बारह लड्डू है और वे कितने समूह में? एक दो तीन और चार, वे चार समूह में बटे हैं। हर समूह में कितने लड्डू हैं? तीन लड्डू हैं। इस प्रकार से हम इसको हल कर लेंगे। बच्चों, ये थे भाग से संबंधित जो है समझ है, जिसमें हमने समझा। अब इसके बाद देखेंगे वर्कशीट बत्तीस। वर्कशीट बत्तीस में क्या है बच्चों, देखेंगे बार बार घटाने के रूप में भाग। तो यहाँ पर देखिए आप बीस को चार बराबर भागों में विभाजित किया गया है। तो कैसे देखेंगे हम, यहाँ पर बीस को हम चार से माइनस करेंगे तो यहाँ पर सोलह बचेगा, फिर सोलह को हम चार से माइनस करेंगे तो यहाँ पर बारह बचेगा, फिर बारह को हम चार से माइनस करेंगे तो यहाँ आठ बचेगा, आठ को फिर हम चार से माइनस करेंगे तो चार बचेगा और चार में चार घटाएंगे तो जीरो। तो ऐसे बीस बराबर भागों में हमने इसको बांटा। अब दूस ये प्रथम विधि, दूसरी विधि यहाँ पर हम देख लें। यहाँ पर बीस को चार से भाग दिया गया है तो चार पंचे बीस, यहाँ ऐसा। अब बीस भागी चार यहाँ पर बराबर पाँच आ गया। तो इस तरह जो है विधियों से हम भाग की समझ को समझ सकते हैं। फिर हम देखेंगे दोनों विधियों से प्रश्न हल करें। जो हमने ऊपर उदाहरण के रूप में विधियाँ देखे थे, उन दोनों विधियों से हमको ये सवाल को हल करना, अभ्यास एक और अभ्यास दो। तो हम देखेंगे यहाँ पर बीस भागित पाँच है तो पाँच चौ बीस पूरा पूरा भाग चला जाता है। दूसरी विधि में देखेंगे बीस माइनस पाँच तो पंद्रह बचेंगे, फिर पंद्रह में पाँच घटाएंगे दस बचेंगे, दस में पाँच घटाएंगे तो फिर पाँच बचेंगे और पाँच में पाँच घटाएंगे तो जीरो। तो बीस भागित पाँच यहाँ बराबर चार आ जाएगा। तो इस तरह अभ्यास दो में भी देखेंगे। अभ्यास दो में क्या है बच्चों, देखें पंद्रह को तीन से भाग दिया गया है तो तीन है पचे पंद्रह। यहाँ पर एक पहली विधि, दूसरी विधि में देखेंगे पंद्रह में से तीन घटाए तो बारह बचे, बारह में से तीन घटाए तो नौ, नौ में से तीन घटाए छः, छः में से तीन घटाए तीन, तीन में से तीन घटाए तो जीरो। इस तरह से पंद्रह भागित तीन बराबर पाँच, इस तरह से हमने भाग को समझा। इसके बाद देखेंगे अगली वर्कशीट, हमारी वर्कशीट क्रमांक तैंतीस भाग की समझ इसमें भी है। तो हम देखेंगे मिंकू के पास पंद्रह लड्डू है, वह उन्हें पांच बक्सों में बराबर बराबर रखती है, हर बक्से में तीन लड्डू होंगे। तो पंद्रह भागित पाँच, पाँच तिरी पंद्रह, इस तरह हमको हल करना है। अब अभ्यास हमने उदाहरण को देखा, समझा, और अभ्यास एक में देखेंगे तुम्हें पच्चीस केले को पांच बंदरों में बांटना है, हर बंदर को कितने केले दोगे, ये हमको ज्ञात करना है। हम देखेंगे यहाँ पर केले हमारे पास पच्चीस, हमने पच्चीस यहाँ पर लिख दिए, भागित पाँच कर दिए, तो हम पचम पच्चीस, पाँच पाँच केले जो है हर बंदर को देंगे। तो इस तरह से हमने इसको हल कर लिया। अब अभ्यास दो में देखेंगे, मेज पर 21 मोमबत्तियां हैं, उन्हें तीन बक्सों में बराबर बराबर रखना है, हर बक्से में कितनी मोमबत्तियां होगी। अब देखिए आप, मेज पर कितनी मोमबत्ती है, 21, और तीन बक्सों पर तो 21 में हम भागित कर देंगे तीन का, तो भागित का तीन कर देंगे तो तीन सत्ते इक्कीस, तो इक्कीस इक्कीस एक एक बक्से में मोमबत्तियाँ आएगी। इसके बाद अभ्यास नंबर तीन देखेंगे। नेहा ने 27 किलो आलू बेचे, तीन आदमियों ने बराबर बराबर मात्रा में आलू खरीदे, प्रत्येक आदमी ने कितने किलो आलू खरीदे। अब देखिए आप, नेहा ने कितने 27 किलो आलू बेचे और तीन आदमियों को बांटे उन्होंने, 27 किलो आलू बेचे और तीन आदमियों ने बराबर बराबर मात्रा में उसको आलू को खरीदा उनसे, तो प्रत्येक आदमी कितने कितने आलू आए। तो 27 में हम तीन का भाग देंगे तो नौ तिरी सत्ताईस। इस तरह हमारा यह भाग्य की समझ वाला सवाल जो है हल हो जाएगा। बच्चों, आशा है आपको वीडियो पसंद आया होगा। धन्यवाद।